मैं भारत को भारती अता की मानिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ अब लॉंग का नाम यादाया तो आपको बताता हूँ यह इतनी बढ़िया चीज है यह तो कई बार कफ की हर बीमारी में कामाती है लॉंग को आप जानते हैं लेकिन एक बीमारी में मैंने इसका बहुत उप्योग किया है और इतने बढ़िया परिणामें आप सबको बताना ऐसे कोई भी भाई पुरुष जिनके भीर में शुक्रानों नहीं बनते उनकी सबसे अच्छी दवा है यह लॉंग उनको लॉंग का पानी कहो रोज पिये और एक लॉंग का तेवी भी आता है बजार में तो एक बून लॉंग का तेल एक चमच गरम पानी में डाल के रोज पिये तो इतने शुक्राओं बनते हैं भीर में हमें कई बार चमतखार लगता है ऐसे कई पुरुष जिनके दद्दस साल से शारी के बाद बच्चे नहीं हो रहे थे यह एक कारण से उनको मैंने तीन माई में लों का टेव दिया एक एक बूंग और भी सब बाप बन गए मतलब यह है नपुन सकता की सबसे अच्छी दवा है यह लोंग बहुत बढ़िया है यह लोंग कफ में खासी में कई लिए काम आती है बुखार में भी काम आती है और यह दवाए ऐसी बताता हूँ जैसे यह लोंग है ना ऐसी एक और दवाए है अपने गड़ में वो भी नपुन सकता को ठीक करते है चूना ये पान में जो हम चूना खाते हैं न ये चूना गेहूं के दाने के बराबर दही में मिलाके किसी को भी खिलाओ विरी में शुक्राओं बहुत बनते हैं और गन्वे के रस में खिलाओगे तो और अच्छा परिणाम में इसका चूना गेहूं के डाले के बराबर गन्य करस आदा गिलास बहुत अच्छी दवा है माता ने भी इसको प्ले सकती जिन माताओं के शरीर में अंडे नहीं बनते अबिलेशन का प्राब्लम है उवं का प्राब्लम है उनको चूना चुला गन्य के रस्में बहुत पढ़िया दो है दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करके जाए